So welcome to my another mini blog. तो गाइज़ फिर से मैं एक और रेसिपी लेकर आ चुकी हूँ। तो गाजर का मैंने बहुत सारी चीज़ें खा ली हैं। यहाँ पे मैंने गाजर पाक भी बनाया था और गाजर का हलवा और भी चीज़ें मैंने बनाई थी गाजर का, लेकिन आज गाजर का मैं एक और अमेजिंग सा रेसिपी बनाने जा रही हूँ। तो इस वीडियो को आप लोग को फुल वॉच करना है, तभी आपको समझ आएगा। ये वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग हो सकता है, लेकिन आप लोगों को इस पर रिस्पॉन्स खूब सारा दिखाना है। और गाइज़ आप लोग ना मेरे शॉर्ट पे मैंने ये वीडियो अपलोड की है, लेकिन थोड़ा सा मैंने कम देख, उस पर मैंने थोड़ा सा लास्ट वाला पार्ट कट कर दिया है ताकि आप लोग फुल वॉच करें। तो थोड़ा सा आप एडजस्ट करना और हमारी फुल वीडियो जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग देखें, जैसा कि मैं आप लोगों को हर वीडियो में बोलती हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने गाजर ले रखे हैं, सात आठ गाजर ले रखे हैं, उसको मैं एक एक करके छील लूँगी। आप लोग को जितना अपने मतलब फैमिली मेम्बर हो उस अकॉर्डिंग आप अपने गाजर ले सकते हो। हमने बस दो तीन लोगों के लिए ही बनाया था, इसलिए हमारा कम है। तो आप लोग एडजस्ट कर लेना, अपनी क्वांटिटी देख लेना जितने लोग हो उस अकॉर्डिंग, ठीक है गाइज़। तो जैसे जैसे आप वीडियो देखोगे, जैसा आप लोग को पता है कि आपको आगे मैं बता देती हूँ और आप खुद देख के गैस कर लेते हो कि एक्चुअली में ये रेसिपी होने क्या वाली है। तो हाँ गाइज़, देख सकते हो ये वीडियो ना लॉन्ग हो सकता है, लेकिन ये ना बहुत ही अमेजिंग रेसिपी होने वाली है। सोच रहे थे कि गाजर का सीज़न जाने से पहले पहले ये रेसिपी भी हम लोग बना ही दे और आप लोग के साथ में शेयर कर दूँ। तो आप लोग बस इस वीडियो को देखो, ठीक है गाइज़। तो यहाँ पे मेरे गाजर छील रही हूँ, इतने आप जाओ मेरे इंस्टाग्राम को फॉलो कर लो, क्योंकि उस पर भी वीडियोस आ रही हैं और डेली स्टोरीज डेली अपडेट मिलता रहता है कुछ ना कुछ उस पर कि मैं कैसे पोस्ट लाने वाली हूँ, उस टाइप का कुछ मिलता रहता है। तो जाओ वो भी आप फॉलो कर लो ताकि आप हमसे ज़्यादा कनेक्ट हो पाओगे। तो बस गाजर हमारा लगभग छिल चुका है, तो इसको अच्छे से हमने धुल लिया है। धुलने के बाद हम इसको ऐसे पीसेस में कट कर देंगे और जैसा जैसा हमने किया है सेम आपको वही प्रोसेस करना है, तब आप लोगों का वैसा सेम बन पाएगा। आप लोग कुछ ऐड मत करना, जैसा सेम बना है वही करना, ओके गाइज। तो अभी देख सकते हो हम इसको पीसेस में कट कर रहे हैं। और गाइज़ मैं डेली बेसिस पे वीडियो ला रही हूँ, तो आप लोग प्लीज़ थोड़ा रिस्पॉन्स दिखाएं। आप लोग चेकआउट जाके कर सकते हो, हमारे फुल जो वीडियो है ना तो उस पर रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, तो मैं चाहती हूँ कि आप फुल वीडियो पर रिस्पॉन्स दिखाएं ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है गाइज़, क्योंकि हम डेली बेसिस पे ला रहे हैं तो आप इतना तो कर ही सकते हो हमारे लिए। तो प्लीज़ गाइज़ आप जल्दी जल्दी जाओ और हमें उस पर रिस्पॉन्स दिखाइए। और गाइज़ अभी के टाइम पे मैं बहुत सारे चैनल पे काम कर रही हूँ, लगभग आप जैसे कि रेसिपी वाला है तो उसका है सब मैंने बहुत सारे प्लेटफॉर्म पे मैं इसका वीडियो डालती हूँ, तो बहुत सारा काम बढ़ जाता है गाइज़। मैं बता नहीं सकती ना, मुझे बहुत इतना सा भी टाइम नहीं मिलता कि मैं थोड़ा सा मतलब इंजॉय कर पाऊँ, क्योंकि यार काम इतना सारा है ना, समझ नहीं आता है। लेकिन बस आप लोग ना इस पर पहले स्टार्टिंग में बहुत रिस्पॉन्स दिखाते थे और अभी कुछ दिनों से आपने बंद कर दिया है।
तो क्या किया है, गाजर को मैंने सब क्या किया, जब अच्छे से मैंने पीसेस में कट करके उसको जार में डाल के ब्लेंड कर दिया है तो वो बिल्कुल हमारा घी अच्छे से पिस चुका है। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई लिया है, उसमें घी डाला और सूजी। एक मिनट, आप समझ रहे होगे कि इस गाजर में सूजी का क्या काम, तो आगे आगे देखते जाओ कि ये एक्चुअली में रेसिपी होने क्या वाली है। तो सूजी को हम भून लेंगे घी में डालकर, लो फ्लेम पे आप भून लेना इसको, ठीक है गाइस। तो लगभग हमारा सूजी अब भूनने वाला, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा वाइट वाइट रहने देना, ज़्यादा नहीं भूनना है इसको। तो अब फाइनली हमारा ये भुन चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, एक बर्तन में इसको निकाल लेंगे। फिर वही कढ़ाई हमने लिया हुआ है, अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा और घी। और अपने जितने आपका गाजर हो उस अकॉर्डिंग आप एडजस्ट कर लेना, कम ज़्यादा जो भी हो आप लोग देख लेना, ठीक है। तो देख सकते हैं जो भी हमने ब्लेंड किया हुआ था ना गाजर, तो इस तरह का बन गया था। तो अब हम इसको उसी घी में डालकर पाँच दस मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। तो धीरे धीरे आप जैसे जैसे देखते जाओगे आपको समझ आते जाएगा कि एक्चुअली में हम इसे ये बनाने क्या वाले हैं यार, क्या बना ले, गाजर के साथ सूजी कौन डालता है। तो जैसे जैसे देखोगे ना समझ आ जाएगा। थोड़ा सा और पेशेंस रखना पड़ेगा। जैसा मैंने कहा कि ये वीडियो थोड़ा लॉन्ग होगा, तो हाँ ये थोड़ा लॉन्ग हो जाएगा, तब आप जितना देखोगे आपको समझ आएगा। लेकिन ये रेसिपी ना मैं बता नहीं सकती, बहुत ही लाजवाब होने वाली है। तो आप लोगों को देखना पड़ेगा समझने के लिए कि ये रेसिपी गाजर के साथ मैं सूजी क्या ये हैक कर रही हूँ, तो आप देखोगे तो समझ आ जाएगा। हालांकि मैंने शॉर्ट अपलोड किया, लेकिन शॉर्ट में आपको इतनी सारी चीज़ें देखने को नहीं मिलेगी और ना इतने डीप में मैं स्टोरी आपको बताने वाली हूँ। तो देख सकते हो अब मैं ऊपर से दूध डालूंगी। हमारा लगभग भून चुका है ये गाजर, तो अब मैं इसमें दूध डालती हूँ। आप लोग अपने अकॉर्डिंग तो डाल ही लेना जितना आपका गाजर होगा। फिर मैंने इसमें इलायची, दूध जब एब्जॉर्ब हो जाए तो मैं यहाँ पे इलायची अच्छे से कूट ली हूँ, वो डालूंगी। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप लोग चीनी डाल लेना, मैंने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे चीनी डालकर इसको पाँच दस मिनट तक फिर पकाना है। जब अच्छे से हमारा गाजर बन जाएगा तब मैं आगे के प्रोसेस आपको देखने को मिलेगा। तो आप लोग बस हमारी वीडियोस देखते रहें ऐसे ही, फुल आप देखना, स्किप मत करना बीच में। तो जी हाँ, देख सकते हो मैंने यहाँ पे सूजी का यूज़ किया हुआ है। तो इस गाजर में सूजी मैंने अब डाला है। आप लोग सोच रहे हो कि ये मैं कर क्या रही हूँ, ज़रा पेशेंस रखिए, आप लोग को पता चल जाएगा कि एक्चुअली में मैं क्या बनाने वाली हूँ। तो प्लीज़ गाइज आप लोग देखोगे ना तभी समझ आएगा। तो अब मैंने गाजर में मिक्स कर दिया है सूजी। आप लोग को I know बहुत ही वियर्ड लग रहा होगा, बट ट्रस्ट मी ये ना बहुत ही यमी बना था, मैं बता ही नहीं सकती आपको। आप खुद बनाओगे खुद खाओगे तब आपको पता चलेगा। तो हाँ, ये आपको समझना पड़ेगा, वो भी फुल वीडियो देखोगे तभी समझ आएगा ना, ऐसे तो नहीं आएगा। जी हाँ, तो इधर हमारा सूजी और गाजर अच्छे से दोनों एक दोनों में मिक्स होके अच्छे से ये भून रहे हैं। तो आगे का मैं आपको बताती हूँ कि आपको क्या करना है।
आप लोग जाके मेरा होली वाला प्लीज़ ब्लॉग देख लो गाइस, वो अपलोड हो चुकी है। पार्ट टू भी मैंने जो ब्लॉग था मेरा होली का दो पार्ट में डाला है, तो पार्ट टू भी मैंने अभी थोड़ी देर पहले अपलोड किया था, तो वो आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हो। मेरे पोइट्री वाले को भी सब्सक्राइब कर दो और बहुत सारे चैनल है, तो ये थोड़ा मोड़ा तो प्रमोशन मैं कर ही सकती हूँ, खुद का चैनल है तो मैं कर सकती हूँ, तो आप लोग थोड़ा माइंड मत करना। तो अभी हमारा अच्छे से भुन गया है, तो अब हम इसको निकाल लेते हैं। फिर उसी कढ़ाई में देख सकते हो एक थैली दूध में और डाल रही हूँ। आप लोग अभी भी कंफ्यूज हो गए ना कि एक्चुअली मैं कर क्या रही हूँ, I know, पर अब मैं देख सकती हूँ इस दूध को अच्छे से उबालूंगी और उबाल के मैं इतना तो बता ही देती हूँ कि मैं करने क्या वाली हूँ। तो इसका मैं पहले थोड़ा सा दूध उबाल के रबड़ी टाइप में, ज़्यादा रबड़ी नहीं, बस हल्का सा बनाना है इसको। तो यहाँ पे दूध को मैं अच्छे से सबसे पहले उबाल लूँगी। तो जो भी हमारा ये गाजर हमने भून भून रखा था, सूजी और गाजर, अब ये ठंडा हो चुका है। इसको ना पहले आप ठंडा कर लेना क्योंकि बहुत गर्म होता है ये। तो अभी भी इतना ठंडा नहीं हुआ, देख सकते हो आपको हाथों से पता चल रहा होगा। तो अभी मैं इसको लड्डू का शेप दूंगी। तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हमारे लड्डू बन रहे हैं और ये गाजर का हलवा नहीं है <laughs> एक्चुअली में आगे जाके आपको पता चलेगा। अभी इधर हमारे लड्डू बन रहे हैं, ऐसा देखने में लग रहे हैं ना कि मोतीचूर के हैं, तो नहीं, ये अभी हम इस गाजर का लड्डू बना रहे हैं, आप लड्डू समझ लो। तो एक एक करके हमारे इधर लड्डू रेडी हो रहे हैं। I know ये वीडियो देख के आप बहुत कंफ्यूज होने वाले हो, लेकिन एंड तक आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। रेसिपी देखकर आप खुद खुश हो जाओगे, कमेंट में लिखोगे कि हाँ यार बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। और जब आप खुद बनाओगे ना तो याद करोगे कि हाँ यार किसी ने रेसिपी बताई थी, ठीक है ना। देख सकते हो यहाँ पे हमारा दूध अच्छे से उबल रहा है। तो अब हमारा रबड़ी बन चुका है। तो जो भी हमने लड्डू बनाए थे ना उसमें हम ये डाल देंगे, जैसा आपको दिख रहा है उसमें हम डाल के इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे, ताकि जो भी लड्डू में हमारे जो रबड़ी है ना वो एब्जॉर्ब हो जाए। तो अच्छे से आपको हिलाना है, वो मिक्स हो जाने के बाद इसको आप इंजॉय करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो आप लोग को बताना कि ये आपको रेसिपी, इसका नाम हमने दिया है गाजर का rasmalai, तो आपको कैसा लगा?